अभी अभी ही अलाए यह गर्मा गर्म एकदम केक के माफी केक जैसा पीठा देखें न इसको अभी मिलाते हैं भजा पे दूस्तों यह देखिए यह भजा थोड़ा सा चटनी अलो दोस्तों सागत है हमारे नए वीडियो में देखिए यह दोस्तों रेड टी अद्रग वाला टी यानिक चाय तो दोस्तों यह रात का वीडियो है इसलिए हम घर बेटके कर रहे हैं वीडियो यह रहा मेरा चाय यह तो दोस्तों किनकिन को रेड टी पसंद है प्रिपया लाइक करना और कॉमेट भी करके मुझको बताना और यह रहा दोस्तों आज का हमारा नाइट डिनर कड़ाई पिठा दोस्तों इसको उसना चावल से बनाया गया है उसना चावल को भीगा के रखे थे और भीगोने के बाद एक दिन भीग के रहे गया उसके बाद हमने इसको आज रात में तो कड़ाई में डालके पिठा बनाया है इसमें सिर्फ नामक दिया है दोस्तों और कुछ नहीं किया हाँ पल्टे के फिर से एक बार काटो पल्ट के काटो लाइन्स है ओके बास तो दोस्तों यह रहा हमारा आज का नाइट डिनर यह रोस्तों कला नमक तो और एक आइटांग है यह रहा बीम्स और आलू का प्राएं बस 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 और यह देखिए यह मेरा फेबरेट है दोस्तों आचार चत्नी देखिए दोस्तों मैं इसको बना के रखा हूँ दोस्तों तो अभी खाना स्टार्ट करते हैं पहले साइज कर देते हैं दोस्तों अगर नमक नहीं होगा तो नमक मिलाएंगे यह मेरा पीठा मेरा यह मेरा पत्नी का पीठा उनका यह सब्जी बीम्स का सब्जी दोस्तों बीम्स आलो का फ्राहिं तो दोस्तों हम खाना खाने के लिए बैठ गए हैं हम दोनों पत्ति पत्नी और देखिए वहां मेरी बेटी सुई है और उसको अंध्यरा कर दिया है ले अंध्यर करने का मतलब यह है कि अंध्यरा होगा तो उसको लगेगा कि रात हो चुका है और रात भी हो चुका है दोस्तों इसलिए थोड़ा सा क्लियर नहीं दिख रहा होगा में दूसरा कैमेरा कैमरा में दीखाता हूं आपको दुस्तों हवे बैटेवी उल्टां लगा लाइक करना और अपने दुस्तों के साथ चाहर चरूर करना दुस्तों अभी अभी ही लाए एक गर्मा गर्म एकदम केक के माफी केक जैसा पीठा देखें न इसको अभी मिलाते हैं भज़ा पर दूस्तों यह देखिए यह भज़ा थोड़ा सा चट्नी आजा आजा ओफ यह भज़ा वीन सालू का भज़ा और चट्नी खाते हैं मस्त दोस्तों यह उसना चावल का पिठा है अरवा चावल नहीं है दोस्तों उसना का चावल का पिठा है मेरी पत्नी को यह पीठा बहुत पसंद है ना बस्तपन में खाई थे मुझे बोल नहीं है पिठा बनाने मेरे जब बना रहे थे पिठा न मारी पत्नी बोल रहे थे कि बस्तपन में मैंने बहुत खाया है यह इसा पिठा मुझको अच्छा लगता है दोस्तों मुझे भी अच्छा लगता है यह उसना चावल का पिठा इसमें कुछ भी नहीं मिलाया है सिर्फ नमक मिलाया है उसना चावल है नमक यानि थोड़ा सा स्वाद के अनुसा अच्छा पका है ना जोस्तों यानि कड़ाई पिठा केसा लग रहा है कॉमेंड में जरूर बताना है तो और बोलते हैं कि यह पिठा ज्यादा हेल्थी है तेरा दोस्तों चाहे गर्मा गर्म चाहे खाने के बाद चाय का चुष्की लेंगे तो दोस्तों आज तो यही था हमारा नाइट दिनर और यही खाके हम सो जाएंगे दोस्तों हाद चावल वावल नहीं बनाया प्रोटी बगरा भी नहीं बनाया दोस्तों पीठा खाके सो जाएंगे और ग्री नहीं में एटू जोस्तों यहीं वज हम आएंगे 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 सो बनाय पा हम को किए गून नहीं हम qué दोस्तों मैंगे उबowan कि चाय बीठा यह बहुत अच्छा लगता है ना कि दोस्तों जो नए देख रहे हैं मेरे भाई बेहन प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना मैं बीच बीच में ऐसा ही वीडियो आपको लिए लाता रहता हूं तो दूनों हम खाना खा रहे हैं तो मिलते हैं दूस्तों अगले वीडियो में तबते के लिए हमको इज़ज दे दीजिए बाई बाई